दिल्ली सरकार में मंत्री और aam aadmi party की सीनियर लीडर Atishi सिंह ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आरोप लगाया है कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार को गिराने की साजिश की जा रही है। उन्होंने आरोप लगाया है कि दिल्ली सरकार के अफसरों ने आचार संहिता का बहाना बनाकर मीटिंग में आना छोड़ दिया है। 20 साल पुराने केस को उठाकर दिल्ली के मुख्यमंत्री के निजी सचिव को बर्खास्त कर दिया गया। उन्होंने कहा कि उनके विश्वसनीय सूत्रों ने यह बताया है कि दिल्ली में चुनी गई सरकार के खिलाफ साजिश हो रही है। दिल्ली सरकार के अफसर मीटिंग में आने से साफ इनकार कर रहे हैं।
लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी को चेतावनी दे दूं कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाना गैर कानूनी होगा, गैर संवैधानिक होगा और दिल्ली की जनता के जनादेश के खिलाफ होगा। दिल्ली की जनता ने arvind kejriwal जी को, aam aadmi party को एक स्पष्ट जनादेश दिया है।
आतिशी ने कहा कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगना गैर कानूनी होगा क्योंकि जनता ने स्पष्ट जनादेश दिया है। कुछ दिन पहले फ्लोर टेस्ट करके केजरीवाल सरकार ने अपना बहुमत साबित किया है। संविधान के तहत किसी सरकार के पास जब बहुमत होता है तो राष्ट्रपति शासन नहीं लगाया जा सकता। 2016 में जब उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लगाया गया था तो कोर्ट के आदेश के द्वारा फ्लोर टेस्ट कराया गया था और राष्ट्रपति शासन का आदेश खारिज हो गया था। arvind kejriwal की गिरफ्तारी के बाद से Atishi काफी मुखर हैं। दिल्ली में अफसरों की ट्रांसफर और पोस्टिंग तक नहीं हो रही है। केजरीवाल को झूठे आरोप में गिरफ्तार किया गया है। Atishi का दावा है कि दिल्ली के लोग aam aadmi party को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। हालांकि दिल्ली की चुनी हुई केजरीवाल सरकार के खिलाफ राजनीतिक षड्यंत्र रचा जा रहा है। पिछले कुछ दिनों से किसी सीनियर अधिकारी की पोस्टिंग दिल्ली में नहीं हो रही। कई विभाग खाली हैं जिन पर अधिकारी मौजूद तक नहीं है। Atishi ने बृहस्पतिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुख्यमंत्री arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर दिल्ली के लोगों में बहुत गुस्सा है। Atishi ने कालकाजी इलाके में पार्टी के जेल का जवाब वोट से अभियान में भाग लेते हुए कहा कि लोग समझते हैं कि केजरीवाल को झूठे मामले में गिरफ्तार किया गया है। Atishi ने यहां तक अभियान के दौरान ये भी कह दिया कि मुख्यमंत्री केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली की जनता काफी गुस्से में है और aam aadmi party के नेता ने कहा कि इस अभियान को उन लोगों से जबरदस्त प्रतिक्रियाएं भी मिल रही हैं जो अपने मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी पर असंतोष व्यक्त कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि केजरीवाल ने दिल्ली के लोगों को अपना परिवार माना है। Atishi ने कहा कि दिल्ली के लोग केजरीवाल को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि उन्होंने सरकारी स्कूलों को विश्व स्तरीय स्थानों में बदल दिया है और आम लोगों के बच्चों को उत्कृष्ट शिक्षा प्रदान की है।
दिल्ली सरकार में मंत्री ने कहा कि अरविंद केजरीवाल वही हैं जिन्होंने दो करोड़ दिल्ली वासियों को अपना परिवार माना है और उनके लिए उत्कृष्ट स्वास्थ्य सेवा प्रदान करते हुए शानदार अस्पतालों और मोहल्ला क्लिनिकों की व्यवस्था की है। उन्होंने ही दिल्ली के लोगों को बेहतर सुविधाएं प्रदान की हैं। दिल्ली के एलजी भी बिना किसी वजह से गृह मंत्रालय को चिट्ठी लिख रहे हैं कि सरकार काम नहीं कर रही। मुख्यमंत्री केजरीवाल के पर्सनल सचिव को भी बेवजह हटाया जा रहा है। ये सारे संकेत हैं कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाने की तैयारी चल रही है। इसी तरह की तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए PunjabKesari.com.